सदन के सभवती और देश के उपराश्पती आदर्निय फ्रिवंकया नाहिडू जी को उनके कारकाल की समाप्ती परूने धन्यवाद देने के लिए उपस्तित हुए है ये इस सदन के लिए बहुती भावुक पल है सदन के कितने ही एत्यासिक पल आपकी गरिमामय उपस्तिती से जुड़े हुए है फिर भी अनेक बार आप कहते रहे हैं आप रिटायड प्रम पॉल्टिक्स बट नोट टायड प्रम पॉब्लिक लाइग और इसे लिए इस सदन को नेत्रुतों देने के आपकी जिम्मेदारी भाय ही पूरी हो रही हो लेकिन आपके अनुभवों का लाब भविश में सुदिर्ग काल तक देश को मिलता रहेगा हम जैसे अनेक सारवजिनी जीवन के कायर करताओं को भी मिलता रहेगा आदेन्य सभावति महोदाएं आजहादी के अमृत महोसों में आज जब देश अपने अगले 25 वर्षों की नई आत्रा शुरू कर रहा है तब देश का नेत्रूत्व भी एक तरह से एक नए यूप के हाथों में हैं हम सब जानते हैं कि इस बारा में एक ऐसी 15 आगस्त मना रहे हैं कि जब कि देश के रास्पती कि पुपराश्ट्वती कि स्पीकर कि प्रधान मंत्री कि सब के सब वो लोग हैं जो आजहाद भारत में पादा हुए और सब के सब कि बहुती साधारन प्रस्ट भूमी से आते हैं कि मैं समझता हूँ उसका अपना एक सांकेतिक महत्व है कि साथ में कि देश के नए यूग का एक प्रती भी है अधनिया सभापति महोदाई आपको देश के एक ऐसे उप्राश्पति है जिसने अपनी सभी भुविकाओं में हमेशा युवाओं के लिए काम किया है आपने सदन में भी हमेशा युवाओं सांसदों को आगे बढ़ाया उन्हें प्रोथान दिया आप लगातार युवाओं के समवाद के लिए इणिवरसिटिश और इंस्टिजूशंज लगातार जाते रहे रहे हैं नई पिडि के साथ आपका एक निरंतर कनेक्ट बना हुआ है और युवाओं को आपका मारदर्शन भी मिला है और युवाओं भी आपको मिलने के लिए हमेशा उत्सुक रहे हैं इन सभी संस्थानों वे आपकी लोगपुरियता भी भहुत रही है मुझे बताया गया कि वाइस प्रसिदेन के रूप में आपने सदन के बहार जो भाषन दिये उनमें करीब करीब 25 प्रतीशत युवाओं के बिश्वर है ये भी अपने आप में बहुत बड़ी बाब कि अधर्य सभावति महोत है कि व्यक्तिगत रुप से कि मेरा ये सवभागी रहा है कि मैंने कि बड़ी नीकट से कि आपको अलग-अलग भूमिकाओं में देखा है कि बहुत शार ये आपकी भूमिकाओं ऐसी भी रही जिसमें आपके साथ कंदे से कंदा मिलाकर कार्य करने का भी मुझे सवभागी मिला है कि पार्टी कायरकरता के रूप में आपकी वैचारी पतिवध्यता रही हो एक विधायक के रूप में आपका काम-काज हो साउसत के रूप में सदन में आपकी सक्रियता हो भारती जनता पार्टी के देश के रूप में आपका संग्धनिक कौशल्य और लीडर्सिप की बात हो केमिलेटी मंत्री के रूप में आपकी महनत नवाचार का आपका प्रयास और उससे प्राप्त सफलता हैं देश के लिए बहुत उपकारक रही हैं या फिर उपराश्पती और सदन में के सभावती के रूप में आपकी गरिमा और आपकी निष्टा मैंने आपको अलगलत जिम्मिदारियों में बड़े लगन से काम करते भी देखा हैं आपने कभी भी किसी भी काम को बोज नहीं माना आपने हर काम में नए प्राण फुकने का प्रयास किया हैं आपका जजबा आपकी ये लगन हम लोगों ने निरंतर देखी है मैस सदन के जरिये प्रतेक मान्य सांसद और देश के हर युवा से कहना चाहूंगा कि वो समाज देश और लोकतंतर के बारे में आपसे बहुत कुछ सीख सकते हैं लिसनिंग, लर्निंग, लीडिंग, कनेक्टिंग, कम्यूनिकेटिंग, चेजिंग और रिफ्लेक्टिंग, रिकनेक्टिंग जैसी किताबे आपके बारे में बहुत कुछ बताती हैं आपके यह अनुभाव हमारे युवाओं को गाइड करेंगे और लोकतंतर को मजबूत करेंगे अधरे रास्पति महोदाए आपकी किताबों का जिक्र मैंने इसलिए किया क्योंकि उनके टाइटल में आपकी वो शब्द प्रतिवहा जलकती हैं जिसके लिए आप जाने जाते हैं आपके बन लाइनर्स वीट लाइनर्स होते हैं और विन लाइनर्स भी होते हैं यानि उसके बाद कुछ और कहने की जरूरत ही नहीं रह जाती यूर इच वर्ड इज हर्ड प्रिफर्ड एंड रेवर्ड एंड नेवर कांटर्ड कैसे कोई अपनी भासा की ताकत के रूप में और सहाजता से इस सामर्थ के लिए जाना जाएं और उस कौशल से स्थीतियों को दिशा मोरने का सामर्थ रखे सच मुझ मैं आपके इस सामर्थ को मैं बढ़ाई देता हूँ साथियों हम जो भी कहते हैं वह महत्वपूर्ण तो होता ही है लेकिन जिस तरीके से कहते हैं उसकी एहनियत जादा होती है किसी भी समवात की सफलता का पैमाना यही है कि उसका गहरा इंपेक्ट हो लोग उसे याद रखें और जो भी कहें उसके बारे में लोग सोचने के लिए मजबूर हो अभीवक्ति की इस कला में वेंकियाजी की दक्षता उस बात से हम सदन में भी और सदन के बार देश के सभी लोग भली भाति परिचीत हैं आपकी अभीवक्ति का अंदाच जितना बेबाग है उतना ही बेजोड भी है आपकी बातों में गहराई भी होती है गंभीरता भी होती है बानी में बीड भी होता है और बेड भी होता है बांत भी होता है और विज्लम भी होता है समवाद का आपका तरीका ऐसे ही किसी बात के मर्म को छू जाता है और सुनने में मधूर भी लगता है आदर निये सभावति महोदय अपने दक्षीर में छातर राजनीति करते हुए अपना राजनीतिक सफर शुरू किया था तब लोग कहते थे कि जिस विचार धारत से आप जुड़े थे उसका और उस पार्टी का निकड़ भविश में तो दक्षीर में कोई सामर्त नजर नहीं आता है लेकिन आप एक सामान्य विद्यार्दी कारकरता से यात्रा शुरू करके और दक्षीर भारत से आते हुए उस पार्टी के राष्टी अद्रश के शिज़ पत्तक पहुंचे ये आपकी एक अवीरत विचार निश्चा कर्तब्य निश्चा और कर्म के प्रती समर्पन भाव का प्रतीख है अगर हमारे पास देश के लिए भावनाय हो बात कहने की कला हो भाषाई विविद्यता में आस्ता हो तो भाषा छेत्र हमारे लिए कभी भी दिवार नहीं बनती हैं ये आपने सिद्ध किया है आदर ये सभावती महोदे आपकी कही एक बात बहुत लोगों को याद होगी मुझे तो विशेश्रुप से याद है मन हमेशा सुना है आप मात्रु भाषा को लेकर के बहुत ही तच्ची रहे हैं बड़े आगरे ही रहे हैं लेकिन उस बात तो कहने का आपका अंदाज भी खुबसूरत है जब आप कहते हैं कि मात्रु भाषा आँखों की रोशनी की तरह होती है मात्रु भाषा आँखों की रोशनी की तरह होती है और आप आगे कहते हैं और दूसरी भाषा चश्मे की तरह होती है ऐसी भावना रुदय की गहराई स्वही बाहर आती है वेंकाई जी की मौझूदगी में सदन की कारवाई के दौरान हर भारतिय भाषा को विशिष्ट एहमियत दी गई है आपने सदन में सभी भारतिय भाषाओं को आगे भडाने के लिए काम किया सदन में हमारी सभी 22 लेंग्विज में कोई भी मानिय सदन से बोल सकता है उसका इंतजाम आपने किया आपकी ये प्रतिभाः आपकी ये निश्टा आगे भी सदन के लिए एक गाइड के रुप में हमेशा हमेशा काम करेगी कैसे संसदी और सिष्ट तरीके से भाषा की मर्यादा में कोई भी अपनी बात प्रभाःवी धंग से कह सकता है इसके लिए आप प्रेरा पुंज बने रहेंगे आदर्या सभावदी महदाई आपकी नेत्रुत्व चमता आपके अनुशासन ने इस सदन की प्रतिवर्दता और प्रोड़क्टिविटी को नई उंचाई दी है आपके कारकाल के बर्षों में राज सभाव की प्रोड़क्टिविटी 70% बढ़ी है सदन में सदस्यों की उपस्तिती बढ़ी है इस दोरान करीब करीब एक सो सततर बिल पास हुए या उन पर चर्चा हुई जो अपने आप में किर्तिमान है आपके मार्दर्शन में ऐसे कितने ही कानून बने हैं जो आधुनी भारत की संकल्पना को साकार कर रहे हैं आपने कितने ही ऐसे निर्ने लिये हैं जो अपर हाउस की अपड़ जर्नी के लिए याद किये जाएंगे सचिवाले के काम में और अधिक Efficiency लाने के लिए भी आपने एक समीतिका भी गठन किया इसी तरह राजसभा सचिवाले को सुव्यवस्थित करना Information Technology को बढ़ावा देना Paperless काम के लिए E-Office System को लागू करना आपके ऐसे कितने ही काम है जिनके जर्ये उच्च सदन को एक नई उंचाई मिली है आदन ये सभावदी महद आए हमारी यहां सास्त्रों में कहा गया है नसा सभा यत्र नसंति वृद्दा नते ये न वदंति धर्मम अर्थात जिस सभा में अनुभवी लोग होते हैं वही सभा होती है और अनुभव लोग वही है जो धर्म यानि कर्तवय की सीख देंगे आपने मांदर्शन में राजसभा ने इन मानकों को पूरी गुणवत्ता से पूरा किया है आप मान्य सदस्यों को निर्देश भी देते थे और उन्हें अपने अनुभवों का लाब देते थे और अनुशासन को ध्यान में रखते हुए प्यार से दाड़ते भी थे मुझे भी स्वाद है कि किसी भी सद्द से ने आपके किसी भी सब्द को कभी अन्य था नहीं लिया ये पूजी तब पैदा होती है जब व्यत्तिगत जीवन में आप उन आदर्शों और मानतों का पालन करते हैं आपने हमेशा इस बात पर बल दिया कि संसद में व्यवधान एक सीमा के बाद सदन की अवमानना के बराबर होता है मैं आपके इन मानकों में लोग तंत्र की परिप्रफितोता को देखता हूँ पहले समझा जाता था कि अगर सदन में चर्चा के दोरान सोरगुल होने लगे तो कारवाही को स्थगित कर दिया जाता है लेकिन आपने समवाद, संपर्क और समनवे के जरिये ना सिर्फ सदन को संचालित किया बलकि उसे प्रोड़क्टिविट भी बनाया सदन की कारवाई के दोरान जब सदस्यों के बीश कभी ट्रक्राव की परिस्थिती परदा होती थी तो आप से बार बार सुनने को मिलता था लेट दे गवर्मेंट प्रपोज, लेट दे अपोजिशन आपोज, एड लेट दे हाउस डिस्पोज इस सदन को दूसरे सदन से आये विधायकों पर निश्चित रुप से सहमती या असहमती का अजिकार है यह सदन उन्हें पास कर सकता है, रिजेक कर सकता है या एमेंट कर सकता है पर उन्हें रोकने की बादित करने की परिकलपना हमारे लोकतंतर में नहीं है हमारी तमाम सहमत्यों और असहमत्यों के बावजूद आज आपको विदाई देने के लिए सदन के सभी सदस्य एक साथ उपस्तित है यही हमारे लोगतंत्र की खुपसूर्ती है यह आपके लिए इस सदन के सम्मान का उधारा है मैं आशा करता हूँ कि आपके कारिया आपके अनुभव आगे सभी सदस्यों को जरूर प्रेणा देंगे अपने विशिष्ट तरीके से आपने सदन चलाने के लिए ऐसे मानदर थापित किये हैं जो आगे इस पद पर आसिन होने वालों को प्रेरित करते रहेंगे जो लेगसी आपने स्थापित की है राजसभा उसका अनुसरन करेगी देश के प्रती अपने जवाब देह के अनुसार कार्य करेगी इसी विश्वास के साथ आपको पूरे सदन की तरफ से मेरी तरफ से अनेक अनेक शुपकामनाई देता हूँ और आपने देश के लिए जो कुछ भी किया है इस सदन के लिए जो कुछ भी किया है इसके लिए सब के तरफ से रण स्विकार करते हुए मैं आपका धनिवाद करता हूँ बहुत बहुत शुपकामनाई